नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रंजीत और स्वागत है आप सभी का RKJ civil pathshala YouTube channel पर। दोस्तों, आज के the hindu newspaper का एनालिसिस करेंगे और आज के दो बड़े-बड़े आर्टिकल का डिस्कशन यहाँ पर किया जाएगा। पहला आर्टिकल हम देखने वाले हैं पार्टिकुलरली हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर से रिलेटेड है और दूसरा जो आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे वो हमारे देश की इकोनॉमी से संबंधित है। एग्रीकल्चर से संबंधित, संबंधित जो आर्टिकल लिखा गया है वो पार्टिकुलरली आफ्टर क्रॉप जो लॉसेस होता है उसको कैसे करके रोका जा सकता है, इसके लिए रेलवे कितनी महत्वपूर्ण हो जाती है। अभी तक रेलवे की तरफ से कौन-कौन से प्रयास किए गए हैं ताकि किसानों की जो फसलें हैं जो जल्दी खराब हो जाती हैं, जैसे कि सब्जियां हो गई, टमाटर हो गए, प्याज जैसी चीज़ें हो गई, किसान इनका उत्पादन तो कर लेते हैं लेकिन उनके पास में स्टोरेज की फैसिलिटी नहीं रहती है। एक जगह से दूसरी जगह कैसे करके हम उसको लेकर के जाएं और दूसरे शहर में बेचें, इसके लिए उनके पास कोई फैसिलिटी नहीं रहती। तो इसके लिए रेलवे की तरफ से कुछ पहल की गई हैं, उनके बारे में यहाँ पर हम देखने वाले हैं। अगला जो आर्टिकल डिस्कस किया जाएगा ये पार्टिकुलरली हमारे देश की इकोनॉमी से रिलेटेड है और बजट आने वाला है, ठीक है। ऐसे समय में ज़्यादातर जो फोकस रहता है बजट के समय में, आप देखेंगे कि भाई केंद्र सरकार को कितना पैसा आ रहा है टैक्स के माध्यम से और वो कहाँ-कहाँ उस टैक्स को खर्चा करेगी। अब जब भी हम टैक्स वितरण की बात करते हैं ना, तो इसमें जो फाइनेंस कमीशन रहता है वो महत्वपूर्ण हो जाता है। फाइनेंस कमीशन के माध्यम से ये निर्धारित किया जाता है कि भाई राज्यों को हम इतना इतना पैसा देंगे। देखा जाए ना तो आज के समय में पूरे देश भर में एक टैक्स लग रहा है, जीएसटी लग रहा है, और ये जीएसटी केंद्र सरकार कलेक्ट कर रही है। कलेक्ट करने के बाद क्या काम करती है जीएसटी, इस जीएसटी को अपने पास में रखती है। इसके बाद में फिर वो राज्यों को वितरण करती है। अब इसके लिए भी वो कुछ-कुछ चीज़ें निर्धारित कर देती है, जैसे कि किसी राज्य की जनसंख्या ज़्यादा है तो उसको ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा, किसी राज्य का क्षेत्रफल ज़्यादा है तो क्या काम करेंगे, उसको थोड़ा सा पैसा ज़्यादा देना पड़ेगा। ऐसे कुछ-कुछ, अ, कहना चाहिए मेजरमेंट अपनाए जाते हैं। तो इसमें लेकिन बोला जाता है जो साउथ वाले राज्य हैं उनका नुकसान होता है, क्योंकि उन्होंने जनसंख्या को कंट्रोल किया है तो इसके लिए उन्हें दंड मिल रहा है, जबकि उनको इनाम मिलना चाहिए, गिफ्ट मिलना चाहिए, तो ऐसा नहीं होता है। इसके अलावा एक चीज़ की और चर्चा यहाँ पर करी जाती है, जैसे कि केंद्र सरकार की अपनी कमाई हो रही टैक्स के माध्यम से, राज्य सरकारों की भी अपनी खुद की कमाई होती है, खुद वो टैक्स लगाते हैं और टैक्स से अपनी इनकम हासिल करते हैं। अब जो अमीर राज्य हैं वो पैसे को किस प्रकार से खर्चा कर रहे हैं और जो गरीब राज्य हैं वो अपने पैसे को कैसे करके खर्चा कर रहे हैं, इस टॉपिक को, इस स्टैटिक्स को भी देखना यहाँ पर जरूरी हो जाता है।
तो चलते हैं दोस्तों आगे और देख लेते हैं इस आर्टिकल को जो कि इंडियन रेलवे और फार्मर्स के बीच में रिलेशनशिप को बताता है। देखिए, यदि रेलवे को एग्रीकल्चर प्रोडक्ट के एग्रीकल्चर प्रोडक्ट लॉजिस्टिक मैनेजमेंट के साथ में यदि हम इंटीग्रेट कर देते हैं, आपस में उसको जोड़ देते हैं, किसको? रेलवे को एग्रीकल्चर प्रोडक्ट लॉजिस्टिक मैनेजमेंट के साथ में यदि हम आपस में जोड़ देते हैं तो इससे क्या फ़ायदा होगा? जो पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस होता है किसानों को, खेती के बाद फसलों को इकट्ठा करके रखना काफ़ी मुश्किल काम हो जाता है, क्योंकि कुछ फसलें ऐसी होती हैं जल्दी ख़राब हो जाती हैं, इसलिए उनको जल्दी जल्दी बेचना पड़ जाता है। उस लॉस को रेलवे रोक सकती है। साथ ही साथ जो एनवायरनमेंट है उसको भी प्रोटेक्ट किया जा सकता है रेलवे के माध्यम से। 250 शब्दों में हमको आंसर राइटिंग करना है। तो देखिए, इंडिया की रैंकिंग है ग्लोबल एग्रीकल्चर प्रोडक्शन में सेकंड नंबर में। ग्लोबल एग्रीकल्चर प्रोडक्शन के मामले में भारत सेकंड नंबर पर आता है, लेकिन इसका जो शेयर है ग्लोबल एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट में मात्र 2.4% है। प्रोडक्शन तो हम कर ज़रूर रहे हैं, लेकिन हम एक्सपोर्ट बहुत कम कर पा रहे हैं। एक्सपोर्ट को बढ़ावा देना होगा। एक्सपोर्ट हमारे गांव, एक गांव से दूसरे गांव, गांव से शहर, शहर से जिला, जिला से राज्य, इस प्रकार से तक संभव नहीं हो पा रहा है, तो भारत से विदेश में कैसे करके जाएगा। इसलिए जो हमारा एक्सपोर्ट है मात्र 2.4% है। पूरी दुनिया 100% कर रही है तो उसमें हिस्सेदारी हमारी 2.4% है। इसके कई सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कि हमारी जो प्रोडक्टिविटी है वो कम है, साथ ही साथ हमारी क्वालिटी स्टैंडर्ड अच्छा नहीं है, या फिर सप्लाई चेन ठीक ठाक नहीं है, या an inadequate transportation network and infrastructure. हमारे पास में ट्रांसपोर्ट का नेटवर्क अच्छा नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर नहीं है। इन्हीं सब के चलते चलते जो पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस है हमको देखने को मिलता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है किसानों की आय को यदि हम सोचते हैं कि डबल करना है, ठीक है, तो सबसे पहले तो जो पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस हो रहा है इस चीज़ को हमें रोकने की ज़रूरत है। लगभग लगभग देखा जाए 1,52,790 करोड़ रुपया एनुअली, ठीक है, कितना? 1,52,790 करोड़ रुपए एनुअली सालाना।
इतना पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस हो रहा है इंडिया को हर साल। ये डेटा प्रस्तुत किया गया है ministry of food processing and industry की तरफ से 2022 की स्टडी के माध्यम से। इंडिया की पॉपुलेशन तेज़ी के साथ में बढ़ रही है। बढ़ती हुई जनसंख्या को फूड अवेलेबल कराना है, न्यूट्रिशन की डिमांड भी तेज़ी के साथ में बढ़ते जाएगी। While growing more food is part of the solution. इसका एक ही सॉल्यूशन है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा फूड का उत्पादन करना पड़ेगा। और इसके लिए आप एक और चीज़ कर सकते हैं, prevention of post harvest losses, ये काफ़ी क्रूशियल हो जाता है। अब हम एक क्लोजर लुक देखते हैं इंडिया के पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस के बारे में। सबसे ज़्यादा जो लॉस होता है वो पेरिसेबल कमोडिटीज़ में होता है, ठीक है। इसमें लाइव स्टॉक प्रोडक्ट आ जाते हैं जैसे अंडे, मछली, मांस, फ्रूट, वेजिटेबल, ठीक है। तो इनका अलग-अलग परसेंटेज दिखाया जाता है, जैसे कि मीट 22%, वहीं यदि हम फ्रूट्स की बात कर लें 19%, वेजिटेबल्स 18%। एक्सपोर्ट जब किया जाता है पेरिसेबल आइटम्स का तो लगभग लगभग 19% जो फूड रहता है वो लॉस्ट हो जाता है, particularly at the import country trade partner stage. जिस देश में भी हमको भेजना है ना, वहाँ पहुँचते पहुँचते तक 20% लगभग नुकसान हो जाता है। जैसे मछली आप भेज रहे हैं 100 किलो, ठीक है, 19 किलो मछली उसमें से ख़राब हो जाएगी। तीन चीज़ें हैं, स्टोरेज, ट्रांसपोर्टेशन एंड मार्केटिंग। ये काफ़ी क्रिटिकल रोल प्ले करती है पेरिसेबल प्रोडक्ट को यदि हमें कंज्यूमर तक पहुंचाना है तो। इसके लिए हमें एग्री लॉजिस्टिक को, ठीक है, स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है, जिसको रिकॉग्नाइज़ किया गया है एज ए प्रायोरिटी के तौर पर, ठीक है, by the committee on doubling farmers income. Farmers की इनकम को यदि डबल करना है, इसके लिए एक कमेटी बनाई थी, उसने भी ये सजेशन दिया था कि भाई हमको जो एग्री लॉजिस्टिक प्रोडक्ट है उसको स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है। इसके साथ ही साथ हमको मल्टीपल लॉजिस्टिक रिक्वायरमेंट की ज़रूरत पड़ेगी एक सिंगल सप्लाई चेन के माध्यम से। हमको स्टार्ट करना पड़ेगा first mile transportation transport from farm gate से लेकर के मंडी, ठीक है, किसान के खेत से लेकर के मंडी पहुंचाने तक की व्यवस्था, इसमें हमें मल्टीपल लॉजिस्टिकल रिक्वायरमेंट की ज़रूरत है सिंगल सप्लाई चेन में। साथ ही साथ, ठीक है, जो होलसेल ट्रांसपोर्टेशन है रेलवे की तरफ से, रोड के माध्यम से, वाटर या फिर एयर के माध्यम से, ठीक है, मतलब कंज्यूमर तक हमको कैसे भी करके पहुंचाना है अलग-अलग साधनों के माध्यम से।
पेरिसेबल आइटम का जो ट्रेड रहता है वो फेस करता है टाइम शॉर्टेज का, बहुत जल्दी समय हमारे पास समय नहीं रहता है, जैसे कि प्याज हो गया, टमाटर हो गया, इसके अलावा भी अन्य जो जैसे कि किसान लोग हरे मटर को तोड़ करके बेचना चाहते हैं। अब हरा मटर भी जल्दी से या तो सूख जाएगा या तो फिर बोरे में रखे रखे ख़राब हो जाएगा। ऐसे समय में उसको स्टोरेज करना या फिर जल्दी से एक्सपोर्ट करना काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाता है। इंडियन फार्मर की यदि हम बात करें तो जो लेटेस्ट एग्रीकल्चर सेंसस हुआ था उसमें बताया जा रहा है कि जो छियासी परसेंट फार्मर हैं इंडिया के वो स्मॉल एंड मार्जिनल हैं। तो छोटे किसान हैं जिनके पास लगभग एक एकड़ डेढ़ एकड़ ज़मीन है, दो एकड़ से कम ज़मीन है। ये लोग क्या काम करते हैं, खेत में मजदूर बहुत कम लगाते हैं, अपने घर वाले परिवार लोगों को ही ये लेकर के जाते हैं और खेती बाड़ी का काम करते हैं। तो जाहिर सी बात है खेती भी अपने लिए खुद के लिए कर रहे हैं, थोड़ा बहुत किए, थोड़ा बहुत करने का मतलब ये है कि ज़मीन कम है तो अपना खर्चा पानी चलाने के हिसाब से इनकी खेती होती है। इसके अलावा ये स्ट्रगल करते हैं to attain economy of scale due to small production. बहुत कम मात्रा में प्रोडक्शन हो रहा है इसलिए ये अपनी इकोनॉमी को आगे नहीं बढ़ा पाते हैं। साथ ही साथ में lack of assured market connectivity, market available नहीं है कि भाई मैं अपनी फसल को ले जा कर के कहाँ बेचूंगा और मेरे को दाम बढ़िया मिले। इसी के चलते चलते पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस होता है, ठीक है। इसमें फिर किसानों की इनकम लॉस भी हो जाती है और इनकम को यदि डबल करना है तो हमें इस चीज़ को रोकना पड़ेगा। प्राइस चेंजेस की यदि हम बात करें तो बहुत सारे जो पेरिसेबल आइटम रहते हैं, जैसे बारिश आ गई है अभी आज के समय में आप देखेंगे प्याज और टमाटर का जो दाम है ना एकदम हाई हो जाता है, लेकिन बाकी के टाइम में इनको उतना रेट नहीं मिल पाता है। वहीं यदि हम बात कर लें रेलवे कैसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है तो देखिए रेलवे की कमाई अच्छी खासी हो जाती है माल की ढुलाई के माध्यम से। नीति आयोग की एक रिपोर्ट आई थी जिसमें बोला जा रहा है जो रेवेन्यू है इंडियन रेलवे का ये प्राथमिक तौर पर फ्रेट ट्रांसपोर्ट के माध्यम से ही प्राप्त हो रहा है, जैसे कि iron, steel, fertiliser, agriculture product, इनको वो ढुलाई का काम करता है। 2022 के फिस्कल ईयर में यदि हम देखें तो लगभग 75% टोटल जो अर्निंग है इसकी माल ढुलाई के माध्यम से ही हुई थी। तो जो इंडियन रेलवे है एफिशिएंट तरीके से कनेक्ट करता है अर्बन सेंटर को रूरल एरियाज़ के साथ में, पूरे देश गांव को शहरों से जोड़ने का काम करती है railway. Food corporation of India heavy तरीके से डिपेंडेंट है इंडियन रेलवे के ऊपर, ठीक है। एंड ये अपना जो 90% फूड ग्रेन है रेलवे के माध्यम से ही एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का काम करता है। एंड लगभग संतानवे परसेंट जो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल हैं वो रोड के माध्यम से ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है। मतलब यहाँ पर आप देखेंगे रेलवे का सहारा कम लिया जा रहा है। अब रेलवे की तरफ से कुछ इनिशिएटिव्स लिए गए थे, उनको आप देख सकते हैं, जैसे कि truck on train service scheme चालू करी गई थी ताकि कैरी किया जा सके जो लोडेड ट्रक रहते हैं रेलवे वैगन के माध्यम से। अब इसके बाद बोला जा रहा है कुछ कुछ एफर्ट्स अपनाए गए थे कि हम जो है एक्सपांड करेंगे इस सर्विस को, ठीक है, क्योंकि इसका सक्सेसफुल ट्रायल रन किया गया था involving commodities such as milk and cattle feed. इस सर्विस को हम थोड़ा सा और भी एक्सटेंड कर सकते हैं, दूध, इसके अलावा जो कैटल का फीड रहता है, चारा वगैरह, उसको भी ट्रांसपोर्ट करने के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ समय पहले कोविड नाइन्टीन के टाइम पीरियड में यदि हम देखें तो पार्सल स्पेशल ट्रेन चलाई गई थी। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान इंडियन रेलवे की तरफ से इंट्रोड्यूस किया गया था पार्सल स्पेशल ट्रेन, ताकि ट्रांसपोर्ट किया जा सके पेरिसेबल एंड सीड्स आइटम को मार्केट एंड प्रोड्यूसर। फिर किसान रेल स्कीम चालू की गई थी। एडिशनली जो स्मॉल मार्जिनल फार्मर्स होते हैं उनको सपोर्ट करने के लिए किसान रेल स्कीम चालू करी गई थी, ठीक है, ताकि कनेक्ट किया जा सके पेरिसेबल आइटम को, जैसे कि मिल्क है, मीट है, फिश को प्रोडक्शन सरप्लस रीजन से कंजप्शन रीजन की तरफ में मोर इफ़िशिएंटली, जहाँ पर ज़्यादा पैदावार हो रही है, जैसे साउथ वाले एरिया से मछली को इधर तरफ लेकर के आना है, तो इसके लिए सरकार किसान रेल स्कीम लेकर के आई थी। किसान रेल स्कीम का क्या इम्पैक्ट पड़ा था आप देख सकते हैं। इससे जो पोस्ट हार्वेस्ट लॉस है वो काफ़ी कम हुआ था और जो फार्मर की इनकम है उसमें वृद्धि हुई थी। एग्जाम्पल के तौर पर यदि हम ग्रेप ग्रोवर्स की बात करें, नासिक में जो अंगूर की खेती कर रहे हैं, महाराष्ट्र की बात करें, तो इनका जो नेट प्रॉफिट है पाँच हज़ार रुपया पर क्विंटल के हिसाब से, ठीक है। नेट प्रॉफिट कितना पड़ जा रहा है इनको, पाँच हज़ार रुपये पर क्विंटल, सप्लाइंग अबाउट बाईस हज़ार क्विंटल यूजिंग किसान रेल। इन्होंने बाईस हज़ार क्विंटल माल भेजा था। ये हाईलाइट करता है कि भाई यदि हम rail based long haul system लागू करें फ्रूट्स एंड वेजिटेबल के लिए तो कितना फ़ायदा हो सकता है। रेलवे एंड फार्मर्स के रिलेशनशिप की यदि हम बात करें तो कुछ इनिशिएटिव्स हमें लेने चाहिए ताकि फोकस किया जा सके कि भाई हमें अवेयरनेस को फैलाना है, साथ ही साथ एक्सेसिबिलिटी प्रोवाइड करना है फार्मर्स को, रेलवे स्कीम आसानी से अवेलेबल हो सके। दिक्कत यहाँ पर यह हो जाती है ना, जैसे कि कई कई जो गांव रहते हैं स्टेशन से बहुत दूर रहते हैं या फिर उन गांव में ट्रेन की कोई सुविधा ही नहीं है, उन लोगों को एक्सपोर्ट करने में बड़ी दिक्कत जाती है। तो सबसे पहले तो हमें उन गांवों को रेलवे के माध्यम से कनेक्ट करने की ज़रूरत है।
फ्रेंड्स ऑफ चैम्पियंस 12.3 इंडिया की यदि हम बात करें तो एक कोएलिशन है, गठबंधन है ये, जिसमें काम करते हैं मिलकर के फूड सप्लाई चेन एक्टर, ठीक है। इसको पावर, इसको कहना चाहिए सपोर्ट किया जा रहा है डब्ल्यू आर आई के माध्यम से। इसने आइडेंटिफाई किया है कि जो मल्टीपल टच पॉइंट रहते हैं transport of perishable items during the railway is challenge. तो जो मल्टीपल टचिंग पॉइंट होते हैं उनको फेस कर पाना, उनको सॉल्व कर पाना काफ़ी चैलेंजेस वाली बात हो जाती है रेलवे के लिए। आगे में बात यही करी जाती है कि भाई हमें और क्या-क्या चीज़ करने की ज़रूरत है। रेलवे, रेल, रेलवे के पास में रेल है, लेकिन स्पेशल प्रकार के वैगन तैयार करना पड़ेगा जहां पर टेम्परेचर कंट्रोल ट्रांसपोर्टेशन संभव हो पाएगा। साथ ही साथ इस्टेब्लिशमेंट किया जाएगा रेल साइड फैसिलिटीज़ ताकि सेफ कार्गो हैंडलिंग हो सके, ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। अगला जो कदम उठाए जाने की ज़रूरत है वो होता है सबसे महत्वपूर्ण ऑफलोड टाइमिंग। आज मैं यहाँ अपने घर से माल भेज रहा हूँ तो कितने जल्दी ये पहुँच सकता है, क्योंकि इंडियन जो रेलवेज़ है बहुत लेट गाड़ियाँ चलाता है। इसके लिए क्या-क्या किया जा सकता है? इसके लिए जो स्टाफ की शॉर्टेज है उसको पूरा किया जा सकता है, साथ ही साथ कुछ ट्रेनिंग इनिशिएटिव भी लिए जा सकते हैं। प्रायोरिटी देना चाहिए रेलवे को रोडवे के ऊपर, मतलब रोड के ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं करना है, अपने को रेलवे के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है। पार्टिकुलरली फ्रूट एंड वेजिटेबल को ट्रांसपोर्ट करना है तो ठीक है, इसके लिए रेलवे की बेहतर रहेगी। और भी कौन-कौन से फ़ायदे हो सकते हैं तो देखिए रेवर, रेलवे कुछ कुछ हमको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करती है जिससे पोस्ट हार्वेस्ट लॉस को हम रोक सकते हैं। साथ ही साथ positive impact, positively impact not just livelihood but also environment. किसानों की रोजी रोटी ठीक हो जा रही है, साथ ही साथ पर्यावरण को भी हम बचाने का प्रयास कर रहे हैं। Logistic division ministry of commerce की तरफ से कुछ फाइंडिंग आई थी जिसमें बोला गया है कि जो इंडियन रेलवे है जनरेट करती है 80% लेस कार्बन डाइऑक्साइड माल की ढुलाई के लिए रोड ट्रांसपोर्ट के माध्यम से, इसलिए बेहतर होगा कि हम रेलवे के माध्यम से ही अपनी माल की ढुलाई करें। तो आज ये समय आ गया है कि भाई हमको जो है एडॉप्ट करना पड़ेगा सिस्टम बेस्ड अप्रोच को एंड कटिंग करना पड़ेगा across modes of transport and geographies को। प्राइवेट सेक्टर इस मामले में काफ़ी क्रूशियल रोल अदा कर सकता है, वो इन्हेंस करेगा ऑपरेशनल एफिशिएंसी एंड स्ट्रेंथन करेगा रेल इंफ्रास्ट्रक्चर को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के माध्यम से। वहीं यदि हम बजटरी एलोकेशन की बात करें 2024 के एग्रीकल्चर के लिए, ठीक है, इसका उद्देश्य होना चाहिए कि भाई फार्मर से मार्केट के बीच का जो गैप है उसको हम कैसे करके दूर कर सकते हैं।
इस आर्टिकल के माध्यम से हम देखने वाले हैं फाइनेंस कमीशन की क्या भूमिका रहती है टैक्स के एलोकेशन में या फिर पैसे के वितरण में राज्यों को। फाइनेंस कमीशन का गठन किया जाता है हर पाँच साल के लिए under article 280 of the Indian constitution. भारतीय संविधान का अनुच्छेद 280 कहता है कि इस प्रकार की बॉडी बनाई जाएगी, हर पाँच साल में इसका गठन किया जाता है। इसी के माध्यम से ये निर्धारित होता है कि मध्य प्रदेश को कितना पैसा देगी केंद्र सरकार, ठीक है, या फिर केंद्र के पास कितना पैसा रहेगा और राज्यों को वो कितना पैसा बांटेगी। तो ये काफ़ी क्रूशियल रोल अदा करता है फिजिकल फेडरलिज्म को। हमारे देश में राज्य सरकार और केंद्र सरकार मिलकर के शासन चला रहे हैं, तो जो रुपए पैसे का मैनेजमेंट है उसको कहना चाहिए मैनेज करने के लिए एक क्रूशियल रोल अदा करता है। साथ ही साथ ये कुछ रिकमेंडेशन देता है कि कैसे करके जो फाइनेंशियल रिसोर्सेस है यूनियन एंड स्टेट के बीच में बांटा जाएगा। दूसरी चीज़ ये भी बताता है कि किस राज्य को कितना पैसा मिलेगा आने वाले पाँच साल के लिए। फाइनेंस कमीशन प्रोवाइड करता है कुछ गाइडेंस एंड एडवाइस अलग-अलग इश्यूज से रिलेटेड, जैसे कि public finance, governance and development, जैसे कि फिजिकल कंसोलिडेशन है, डेप्ट मैनेजमेंट है, लोकल बॉडीज है, डिजास्टर रिलीफ है, health, education, justice delivery and statistical system. इन सब के ऊपर ये एड एंड एडवाइस देने का भी काम करता है। इसके अंतर दो प्रकार, अंतर्गत दो प्रकार से पैसे को बांटा जाता है। एक होता है वर्टिकल और दूसरा होता है हॉरिजॉन्टल। वर्टिकल का मतलब ये है केंद्र सरकार कितना रुपए रखेगी और राज्य सरकारों को कितना रुपए दिया जाएगा, इसका रेशो क्या रहेगा। हॉरिजॉन्टल का मतलब ये है अब आ, स्टेट को आपस में कितने कितने रुपए हमको बांटना है। एक और चीज़ होती है ग्रांट्स इन एड करके, ठीक है, वहीं एक एडिशनल ट्रांसफ़र रहता है स्पेसिफिक स्टेट को स्पेसिफिक सेक्टर के लिए, जिसको ग्रांट्स इन एड बोला जाता है। ये चीज़ भी यही बताएगा। कुल मिलाकर के असिस्टेंस है ये, या फिर एक प्रकार से कहना चाहिए रिफॉर्म्स किया जा रहा है। तो ये तेरहवें नंबर का जो फाइनेंस कमीशन था उसी में ग्रांट्स को लेकर के कुछ कुछ महत्वपूर्ण बातें बोली गई थी। तो two important ones were justice delivery and statistical system. Department of justice ने आइडेंटिफाई किया था बहुत सारे इनिशिएटिव्स को, ठीक है, जैसे कि सपोर्ट एंड क्या क्या चीज़ बोला जा रहा है, number of court working hour, ठीक है, कोर्ट के वर्किंग आवर कितना होना चाहिए, साथ ही साथ लोक अदालत को सपोर्ट करने की बात करी जा रही है, and providing additional found funding to state legal service authorities, promoting alternate dispute resolution mechanism, इन सब के ऊपर जो है ग्रांट्स दिया जा रहा है या फिर पैसा खर्चा किया जा रहा है।
तो फाइनेंस कमीशन की तरफ से कुछ कुछ रिकमेंडेशन दी गई हैं over the years that have had significant impact on various aspect of public finance, governance and development in India. Finance commission ने काफ़ी सारे सुझाव दिए हैं, जैसे कि ये क्या बोल रहा है, जो वर्टिकल ट्रांसफ़र है उसको इंक्रीज़ किया जाना चाहिए 10 से लेकर के 42% तक, ठीक है, ओवर द टाइम। साथ ही साथ एक चीज़ और बोली जा रही है कि हमें जो है परफॉर्मेंस बेस्ड इंसेंटिव देना चाहिए स्टेट को, ताकि इनकरेज किया जा सके physical discipline, population control, forest conservation, power sector reform. इन क्षेत्र में यदि कोई स्टेट अच्छा काम कर रहा है तो उसको हमको प्रताड़ित नहीं करना है, उसको अच्छा पैसा देना चाहिए। साथ ही साथ introducing disaster relief fund for state and local bodies, इसके लिए भी सुझाव दिए गए थे, ठीक है, कि भाई आप इन्हेंस करिए उनकी प्रिपेयर्डनेस को एंड रिस्पॉन्स कैपेसिटी को नेचुरल कैलेमिटीज़ के लिए। इसके लिए भी आपको यहाँ पर पैसा फेंकने की ज़रूरत रहेगी। तो ये तो थी कुछ बेसिक जानकारी फाइनेंस कमीशन से रिलेटेड। तो यही है शुरुआत में कही जाती बात कि भाई जो है टैक्स का डिवोल्यूशन यूनियन गवर्नमेंट कैसे करके करती है, ठीक है, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल दो प्रकार से डिवोल्यूशन होता है। एक शब्द का यहाँ पर उल्लेख ज़्यादा किया जाता है, इंटरजनरेशनल इक्विटी। इंटरजनरेशनल इक्विटी हम किसको बोलेंगे कि भाई जो राज्य सरकार है ना, अपने पैसे को कैसे खर्चा करेगी, उसको ये ध्यान रखना है कि भाई मैं कोई भी काम यदि कर रही हूँ, राज्य सरकार हमेशा ये ध्यान में रखे कि ऐसा ना हो कि मैं कोई भी ऐसा काम करूँ कि आने वाली जो पीढ़ी है वो टैक्स को पटाते पटाते एकदम मजबूर हो जाए, थक जाए, हार जाए। इसलिए उसको क्या काम करना पड़ेगा, अपनी खुद की इनकम बढ़ाने की उसको ज़रूरत है। इनकम बढ़ाइए, इसके बाद उस इनकम को आप सही जगह पर लगाइए ताकि रेवेन्यू जनरेट हो सके, और जो रेवेन्यू जनरेट हो रहा है फिर उसको और भी अदर जगह में लगाओ जहाँ से आपकी कमाई हो सके। तो इंटरजनरेशनल इक्विटी यहाँ पर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाती है। ये एक प्रिंसिपल होता है जिसके माध्यम से प्रोवाइड किया जाता है equal opportunities and outcome every generations को। इंटरजनरेशनल इक्वालिटी के माध्यम से इंश्योर किया जा रहा है कि जो भी जो डिसीजन लिए जा रहे हैं, एक्शन लिए जा रहे हैं करंट जनरेशन के, ये आने वाली पीढ़ी के लिए बर्डन नहीं बन जाए। पार्टिकुलरली एग्जाम्पल के तौर पर हम बात करें, अभी कोई सरकार आई है, ठीक है, वो इतना ज़्यादा घाटे में ना चले जाएं कि भाई आने वाली सरकार के लिए उस घाटे को पूरा करना मुश्किल पड़ जाए, क्योंकि उस घाटे को पूरा कैसे करके करेगी सरकार, आपकी जेब में से टैक्स वसूल करके।
तो इंटरजनरेशनल इक्विटी के के माध्यम से हम इंश्योर करते हैं कि भाई जो भी डिसीजन या फिर एक्शन लिए जा रहे हैं करंट जनरेशन के लिए, के द्वारा, वो बर्डन नहीं हो आने वाले फ्यूचर के लिए। एक public finance point of view के हिसाब से बात करें तो इसका मतलब है एक ऐसी सिचुएशन जहां प्रत्येक जनरेशन पे करती है पब्लिक सर्विसेज के लिए। It receive and does not burden the future generation through borrowing. सीधी सी बात है, इसको आप अपने ऊपर न लेकर के सरकार के ऊपर ले सकते हैं कि सरकार कहाँ पर खर्चा कर रही है। सरकार यदि हमें कोई पब्लिक सर्विस दे रही है तो वो हमसे पैसे ले ले रही है और इसलिए वो हमको सर्विस दे रही है। ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि वो हमें एकदम सस्ते में सर्विस देने लग जाए, फ्री में देने लग जाए और आने वाली जो सरकार है उसके लिए एकदम घाटे का सौदा हो जाए। कोई भी जो गवर्नमेंट होती है दो प्रकार से अपने रेवेन्यू को कलेक्ट करती है, एक टैक्स लगा करके और दूसरा या तो फिर वो उधार लेती है। यदि जो टैक्स रिवेन्यू है इक्वल हो जाता है करंट expenditure के, किसी भी सरकार का भाई कमाई और खर्चा बराबर हो गया है, ठीक है, then the current tax payers pay for the public services they receive. इसका मतलब ये हो गया है कि मुझे कोई भी पब्लिक सर्विस मिल रही है तो उसके लिए मैं टैक्स पे कर दे रहा हूँ। दूसरी कंडीशन ये हो जाती है कि भाई कोई सरकार करंट expenditure अपना जो करंट का खर्चा है उधारी के माध्यम से चला रही है। इसका मतलब ये है कि जो फ्यूचर जनरेशन है उसको हाई टैक्स पे करना पड़ेगा for this borrowing and interest. तो ये अंतर हो जाता है। एक कहना चाहिए रिकार्डियन इक्विवेलेंस थ्योरी की यहाँ पर उल्लेख किया जाता है, जहाँ पर बोला जा रहा है कि जो government resorts to borrowing to finance current expenditure. क्या बोला जाता है कि भाई जो रिकार्डियन इक्विवेलेंस थ्योरी है ये भी इसी प्रकार की थ्योरी बताती है। इसके माध्यम से जो लोग रहते हैं वो रिएक्ट करते हैं थ्रू हायर सेविंग। लोग क्या काम कर रहे हैं, अपनी सेविंग को बढ़ा दिए हैं, ठीक है। Thus enable the future generation to pay higher taxes. इन सब के चलते चलते जो आने वाली जनरेशन है वो हाई हाई टैक्स पे करती है, ठीक है। आप सेव ज़्यादा कर रहे हैं, सरकार को पैसे कम दे रहे हैं, टैक्स कम दे रहे हैं, तो आपकी आने वाली जो जनरेशन है ना वो ज़्यादा टैक्स पे करेगी। As keep aggregate demand in the economy constant over different period, क्योंकि इन्होंने जो कहना चाहिए इकोनॉमी की डिमांड है उसको कांस्टेंट कर दिया है पैसे खर्चा ना करके।
तो ये जो थ्योरी है वो एज्यूम करती है कि जो करंट जनरेशन है वो पे करती है tax less than the value of current public services it receive. मैं जितनी सुविधाओं ले, सुविधा ले रहा हूँ ना, उस हिसाब से मैं टैक्स अदा नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। इस प्रकार से मैं क्या काम कर रहा हूँ, सेविंग कर ले रहा हूँ, सरकार को सेविंग दिखा दे रहा हूँ, तो मेरा टैक्स जो है कम हो जा रहा है। वहीं जो डेवलप्ड स्टेट होते हैं, यहाँ के जो लोग रहते हैं वो पे करते हैं टैक्स को that are not entirely used within the specific states, thus compelling such state to borrow more और कर्टेल current expenditure. जो डेवलप्ड स्टेट रहते हैं वो क्या काम करते हैं, इस प्रकार के टैक्स को पे कर रहे हैं, ठीक है। अब स्टेट क्या काम करेगा, इस चीज़ को भरने के लिए और भी ज़्यादा कहना चाहिए बोरोइंग लेने का काम करता है। मतलब इसके अपोजिट में जो डेवलपिंग स्टेट होते हैं वो पे करते हैं टैक्सेस को much less than the value of current expenditure. ये लोग और भी ज़्यादा कम पे कर रहे हैं टैक्स को करंट खर्चा के हिसाब से, and fill the gap by receiving higher financial transfer from union government. जो गरीब राज्य हैं वो क्या काम कर रहे हैं, अपनी कमाई को जेब में रख के चल रहे हैं, केंद्र सरकार को बोल रहे हैं कि आप हमको पैसा दो, हम उस पैसे से अपने राज्य का खर्चा चलाएंगे। तो इसी प्रकार का डिवाइड हमको मेजर स्टेट में देखने को मिलता है। High income and low income की बात करें, जैसे तमिलनाडु, केरल, कर्नाटका, महाराष्ट्र, मध्य सॉरी महाराष्ट्र, गुजरात, हरियाणा, ये सारे हाई इनकम वाले स्टेट हैं। बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उड़ीसा और झारखंड ये लो इनकम स्टेट के अंतर्गत आ जाते हैं। अब इनके खुद के टैक्स रिवेन्यू की यदि हम बात करें और ये कितना जीडीपी के हिसाब से खर्चा कर रहे हैं इसकी चर्चा करें, तो हम एनालिसिस करते हैं चौदहवें नंबर के फाइनेंस कमीशन के पीरियड को, मतलब 2015 से 20 तक की हम बात कर रहे हैं। इनका खुद का जो टैक्स रिवेन्यू है financed up to 59.3% of revenue expenditure in high income state. खुद के रेवेन्यू के माध्यम से ये कितना खर्चा कर रहे हैं, लगभग लगभग 60% पैसा ये खर्च कर दे रहे हैं खुद के रेवेन्यू का। लेकिन जो गरीब स्टेट रहते हैं ना, वो लोग मात्र 35% ही खर्चा करते हैं। वहीं यदि हम रेवेन्यू expenditure की बात करें जीडीपी की रेशो के हिसाब से, तो जो हाई इनकम वाले जो है 10% खर्चा करते हैं, एंड जो लोअर स्टेट, लोअर इनकम वाले स्टेट हैं उनका जो रेशो है वो 18.3% है।
इस प्रकार से जो हाई इनकम स्टेट होते हैं उन्होंने कर्टेल कर दिया है उनकी रेवेन्यू expenditure को एंड क्या काम कर दिया है, began financing a substantial part of it through their own tax revenue. तो हाई इनकम वाले क्या काम करते हैं, अपने खुद के टैक्स रिवेन्यू को खर्चा करते हैं, ठीक है, फाइनेंस करने के लिए अलग-अलग सुविधाओं के लिए। वहीं जो लो इनकम स्टेट होते हैं not only had higher revenue expenditure, ठीक है, ये इनको ज़्यादा रेवेन्यू खर्चा करना पड़ जा रहा है जीएसडीपी के अनुपात में, साथ ही साथ ये फाइनेंस करते हैं only a smaller portion of it through their own tax revenue. And इनके पास में जो पैसा कम मिल रहा है ना, तो ये लोग खर्चा भी कम करते हैं जीडीपी के अनुपात में, कि जीडीपी हमारी इतनी है तो इतना पैसा हम खर्चा करेंगे इधर उधर में। अब केंद्र सरकार से किस प्रकार की हेल्प मिल रही है, तो जो सत्तावन दशमलव सात परसेंट जो रेवेन्यू expenditure होता है लो इनकम स्टेट में फाइनेंस किया जा रहा है केंद्र सरकार की तरफ से। सत्ताईस परसेंट रेवेन्यू expenditure, अ, फाइनेंस किया जा रहा है यूनियन फाइनेंशियल ट्रांसफ़र के माध्यम से हाई इनकम स्टेट में। तो ये इस प्रकार से खर्चे का अनुपात यहाँ पर हम देख रहे हैं। बात वही निकल करके आ जाती है कि भाई जो खुद का पैसा होता है, खुद की जो कमाई होती है, ये लोग कम खर्चा करते हैं और यूनियन गवर्नमेंट जो ज़्यादा देता है ना उसको ज़्यादा ये खर्चा करते हैं। एक चीज़ और भी ये चीज़ फील करते हैं, जो हाई इनकम स्टेट होते हैं इनको डेफिसिट देखने को मिल रहा है कितना, तेरह दशमलव एक परसेंट, और जो लो इनकम स्टेट होते हैं ended up with a deficit only six point four percent of revenue expenditure. तो इस प्रकार से देखा जाए आज के समय में जो हाई इनकम स्टेट होते हैं वो राइज करते हैं हायर अमाउंट को उनके खुद के टैक्स रेवेन्यू के माध्यम से एंड कर्टेल कर देते हैं देयर ओन रेवेन्यू expenditure को। हाई इनकम स्टेट क्या करेंगे, हमें टैक्स ज़्यादा कलेक्ट करना है और जो रेवेन्यू expenditure है उसको कम कर देना है। अब इसके बावजूद भी डेफिसिट हमको दिखाई दे रहा है क्योंकि जो यूनियन फाइनेंशियल ट्रांसफ़र है ना वो कम किया जा रहा है लो इनकम स्टेट की तुलना यदि हम करें तो। अब किसी भी स्टेट के नागरिक ये जानते हैं कि भाई डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट टैक्सेस हम कितना पे कर रहे हैं। Expect an equivalent value of services from the government. Service हमें दे रही है सरकार तो हम कितना पैसा खर्चा कर रहे हैं ये हम लोग अच्छी तरह से जानते हैं। अब पैसे के वितरण की यदि हम बात करें तो फाइनेंस कमीशन का गठन किया जाता है। फाइनेंस कमीशन देखता है कि पर कैपिटा इनकम कितनी है, पॉपुलेशन कितनी है, एरिया कितना है, डिस्ट्रीब्यूशन का फार्मूला ये तैयार करता है। इस प्रकार के जो इंडिकेटर होते हैं ये रिफ्लेक्ट करते हैं, अ, डिफरेंसेस स्टेट के बीच में, ठीक है, in term of demand for public services, population and area, size of public revenue available per capita income. तो पर कैपिटा इनकम कैसी है, पॉपुलेशन कैसा है, एरिया कैसा, उस हिसाब से जो है राज्यों को पैसा दिया जाता है। तो इस प्रकार के जो इंडिकेटर रहते हैं ना, ज़्यादातर लार्जर वेट को कैरी करते हैं एंड इंश्योर करते हैं equity distribution union financial transfer को स्टेट के बीच में। एक आर्टिकल हम देखने वाले हैं जो कि देखिए बजट आने वाला है, तो यूनियन गवर्नमेंट ने क्या काम किया है, वैज्ञानिक जो रिसर्च गुड्स होते हैं उनको प्रोक्योरमेंट के जो नियम कानून है उसमें थोड़ी सी ढील दे दिया है। This comes after scientist had for years said that rules are restrictive on buying research equipment. अब इससे आज़ादी मिल जाएगी। जैसे कि मैं कोई वैज्ञानिक हूँ, मुझे कोई चीज़ें खरीदना है तो ज़रूरी नहीं है कि सरकार मुझे जहाँ से बोलेगी मैं वहीं से ख़रीदूँगा, मैं कहीं दूसरी जगह से भी ख़रीद सकता हूँ, इतनी आज़ादी मुझे मिलना चाहिए। इसी प्रकार की छूट हमको यहाँ पर देखने को मिल रही है। यूनियन बजट प्रस्तुत होने वाला है तो फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया है कि देखिए हम कुछ परिवर्तन कर रहे हैं जिसके चलते चलते ग्रेटर फ्लेक्सिबिलिटी हम देंगे वैज्ञानिक मिनिस्ट्री टू साइंटिफिक मिनिस्ट्रीज़। किसको छूट दी जा रही है? साइंटिफिक मिनिस्ट्रीज़ को, कि आप इंपोर्ट करिए, खरीदिए इक्विपमेंट नेसेसरी फॉर रिसर्च, इसमें आपको थोड़ी सी रिलैक्सेशन मिलेगा। इस प्रकार के चेंज के माध्यम से जो जनरल फाइनेंस रूल होते हैं, ठीक है, इनको आप पहले फॉलो करते थे। Follow demand made for years by scientist who have often said that restrictive rules on the purchase of research equipment had slackened the pace of research productivity. एकदम हमें कोई चीज़ खरीदी भी करना है तो आप बिल्कुल जनरल फाइनेंस रूल के माध्यम से हमको बांध दिए। इससे क्या होता है, जो स्पीड है ना वैज्ञानिक रिसर्च की वो कम हो गई है। जीएफआर जो होता है वो प्रिस्क्राइब किया जाता है फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से। इसमें बहुत सारी कंडीशन रखी गई हैं जिसके माध्यम से पब्लिक प्रोक्योरमेंट कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है, एंड टाइम टाइम में आपको अपडेटेड करना पड़ता है। ऐसे नियम कानून बनाए गए हैं G P G F R के माध्यम से।
नया जो एक्सेम्पशंस दिया जाना है इसमें स्पेसिफिक माने जा रहे हैं साइंटिफिक मिनिस्ट्रीज़ के लिए एंड अप्लाई किया जाएगा department of science and technology के ऊपर। बायोटेक्नोलॉजी शामिल है, साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च शामिल है, atomic energy and space earth science ministry, defence research and development organisation, Indian council of agriculture research and department of health research है, Indian council of medical research institutions जो कि कंडक्ट करता, करते हैं क्या पोस्ट ग्रेजुएट रिसर्च को, ठीक है, जिनको मिनिस्ट्री क्या करती है, एफिलिएशन दे के रखी है। पहले प्रकार का जो चेंजेस यहाँ पर किया गया है वो है rising the threshold price of goods. पहले 100 का मंगाते थे तो अब 150 का आप मंगा सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आपको किसी भी प्रकार का टेंडरिंग प्रोसेस अपनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मई 20 तक जब ये रिलैक्सेशन, अ, आ जाएगा इफेक्ट में, तो जो ये जो थ्रेशोल्ड है वो कितनी रहेगी, 25,000। It has now been rise to 1 lakh. 1 lakh रुपए तक के आप सामान मंगवा लीजिए, इसके लिए आपको कोई भी टेंडर देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सेकंड नंबर का जो परिवर्तन किया जा रहा है, ठीक है, फॉर गुड्स प्राइस बिटवीन 25,000 से लेकर के 2.5 लाख तक का। सेकंड जो परिवर्तन है उन सामानों के लिए जिनकी कीमत 25,000 से 2.5 लाख तक है। तो एक जो परचेज कमेटी है इसमें 3 मेंबर हैं जो कि नॉमिनेट किए जाएंगे हेड ऑफ डिपार्टमेंट के द्वारा। ये सर्वे करेगा मार्केट का ताकि इस्टेब्लिश किया जा सके कि ये ऑफर कर रहा है most value for money and quality. वो रेट वेट को थोड़ा सा ना निर्धारित वो चेक करेंगे कि भाई सही रेट मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। अब इस लिमिट को 1 लाख से 10 लाख तक बढ़ा दिया गया है। कितना? 1 लाख से 10 लाख तक बढ़ा गया है। हालांकि देखा जाए इस प्रकार के जो परिवर्तन किए गए हैं ना, यहाँ से वैज्ञानिक जो समुदाय है उतना ज़्यादा खुश नहीं है, क्योंकि ये छूट केवल तभी लागू होती है जब ये स्थापित हो जाता है कि आवश्यक सामान सरकारी ई मार्केट प्लेस पर उपलब्ध नहीं है। ठीक है, जेम पोर्टल पर आपको कोई चीज़ नहीं मिल रही है तभी आप बाहर से मंगाइए, यदि इस पोर्टल पर है तो आप यहीं से खरीदिए। ठीक है, जेम एक सरकारी अधिदेशित, अधिदेशित वेबसाइट होती है जो भारत में निर्मित या फिर, तो इस वेबसाइट के माध्यम से आप देखेंगे जेम पोर्टल के माध्यम से ये एक गवर्नमेंट मैंडेटेड वेबसाइट है जिसमें बहुत सारे सेलर्स की लिस्ट है, इंडियन मेड या फिर असेंबल्ड गुड्स की, and is administered by the micro small and medium enterprises ministry के माध्यम से।